Welcome back to Science by Nazir YouTube channel. तो आज जो हम जो डिस्कस करेंगे टॉपिक वो है HCF and LCM। HCF और LCM ये डिफरेंट टेस्ट में इनके क्वेश्चंस आते हैं, तो वही हम डिस्कस करेंगे HCF क्या होता है और LCM क्या होता है। तो HCF होता है, HCF का मतलब होता है कि highest common factor. HCF, H means highest, C means common, F means factor. Highest common factor. HCF हम निकालते हैं दो मेथड से। एक मेथड होता है हमारे पास फैक्टर मेथड और दूसरा मेथड जो होता है वो होता है लॉन्ग डिवीजन मेथड। एक मेथड कौन सा है? फर्स्ट फैक्टर मेथड, दूसरा लॉन्ग डिवीजन मेथड। अब जो यहाँ पे डिस्कस हम करने वाले हैं वो LCM और HCF by HCF and LCM of numbers only, not for algebra, क्योंकि HCF और LCM अलजेब्रा में भी यूज़ होते हैं और अलजेब्रा में भी HCF LCM find करते हैं, तो वो तो ज़ाहिर है वो मैट्रिक लेवल और नाइन्थ लेवल के क्वेश्चंस हैं, तो वो जब हम वहाँ वहीं पे पहुँचेंगे तो वो उन क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। लेकिन यहाँ पे हम क्या करेंगे, basic level की डिस्कस कर रहे हैं, तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ नंबर्स होंगे, उन नंबर्स के अंदर हम HCF और LCM discuss करेंगे बाय फैक्टर मेथड और लॉन्ग डिवीजन मेथड। आइए देखते हैं कि इसका मतलब क्या हो। सबसे पहले HCF, जितने भी आपके पास नंबर गिवन होंगे, जितने भी क्वेश्चन नंबर्स गिवन होंगे, उनके अंदर सबसे बड़ा ऐसा कौन सा नंबर है जो सब नंबर्स को डिवाइड कर रहा है, वो हमें फाइंड करना है HCF में, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। क्योंकि मैं इसको इस तरह ये मुसलसल डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि LCM में, LCM का मतलब होता है लीस्ट कॉमन फैक्टर और HCF का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। जब हम हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालते हैं तो छोटा सा आंसर आ जाता है, जब हम लीस्ट कॉमन मल्टीपल हम फाइंड करते हैं तो वो वहाँ पे बड़ा आंसर आ जाता है। तो ये बहुत सारे स्टूडेंट को सवाल होता है कि ये क्या होता है, कैसे हो गया भाई, जब हम फाइंड ही एक लीस्ट कॉमन फैक्टर फाइंड करने कर रहे हैं तो वहाँ पे बड़ा आंसर आ रहा है, जब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर फाइंड कर रहे हैं तो वहाँ पे एक छोटा सा वैल्यू आ रहा है। इसका ये छोटा या बड़ा वैल्यू का मतलब ये नहीं है। यहाँ पे HCF और LCM के में ये चीज़ें इन्वॉल्व हैं कि HCF में सबसे बड़ा नंबर जो सारे नंबर्स को डिवाइड करे, और LCM में क्या है कि सबसे छोटे से छोटा नंबर उनकी मल्टीप्लिकेशन, मल्टीपल्स हैं तो उनकी मल्टीप्लिकेशन क्या होगी जो सब नंबर्स को डिवाइड करेंगे। ये चीज़ें जो हम डिस्कस करने वाले हैं। अब यहाँ पे देखते हैं 80, 40 और 60 के अंदर कौन सा एक ऐसा वैल्यू है जो सबको डिवाइड कर रहा है। 80, 40 और 60 के अंदर ऐसा कौन सा वे नंबर है, ऐसा कौन सा डिवाइज़र है जो तीनों नंबर्स को कॉमनली डिवाइड कर रहा है। आइए देखते हैं। हम सबसे पहले इसको हम सॉल्व करेंगे by factor method, prime factorization method. इन सब की अलग सेपरेटली हम फैक्टर्स फाइंड करेंगे। 80 के फैक्टर, क्योंकि 80 जो है वो इवन नंबर है। अब यहाँ पे मैं तो ये डिस्कस ये नहीं करूँगा कि इवन नंबर हम कैसे पहचानते हैं और और नंबर्स को हम क्या पहचान है, तो ये तो मुख्तलिफ हम लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह। लेकिन अब यहाँ पे चूँकि हम डिस्कस कर रहे हैं LCM एच और HCF, तो ये जो नंबर है 80, ये 80 एक इवन नंबर है। तो इवन नंबर पे जो टेबल जाएगा वो 2 का टेबल जाएगा। 2 का टेबल 8 पे 4 टाइम, 0 सेम रखेंगे। 40, 40 अगेन इवन नंबर है, 2 का टेबल 40 पे, 2 का टेबल 4 पे 2 टाइम, 0 सेम, 2 का टेबल 10 पे 1 टाइम, 0 सेम, 2 का टेबल 10 पे 5 टाइम। अब यहाँ पे जाहिर है 2 का टेबल तो नहीं जाएगा क्योंकि ये ऑड नंबर है। 3 का टेबल भी नहीं जाएगा 5 पे, फिर लगेंगे 5 का टेबल 1 टाइम। इसी तरह सेम 40 के फैक्टर निकालेंगे। 40 के फैक्टर, 40 भी इवन नंबर है, 2 का टेबल 40 पे 20 टाइम, 2 का टेबल 20 पे 10 टाइम, 2 का टेबल 10 पे 5 टाइम, 5 का टेबल 5 पे 1 टाइम। नेक्स्ट 60, 60 के भी फैक्टर, 2 का टेबल 60 पे 30 टाइम, 2 का टेबल 30 पे 15, 15 पे 3 का टेबल 5 टाइम और अब 5 का टेबल 5 पे 1 टाइम। ये तो हो गए हमारे फैक्टर। अब इनको हमने इनमें से LCM निकालना निकालना है, तो क्या कैसे करें, 80 लिखेंगे, 80 के factor 2 multiply 2 multiply 2, 1 2 3 4, 2 4 time है, नेक्स्ट 5। अब यहाँ पे 40 के factor 2 multiply 2 multiply 2 multiply by 5, फिर 60 के फैक्टर 60, ओहो, 2 multiply 2 multiply 3 multiply by 5। अब क्या करेंगे हम, ऐसा एक यहाँ पे LCM में क्या होता है, HCF में क्या होता है, कॉमन फैक्टर निकालते हैं, पेयर निकालेंगे। ये जो 2 है ये तीनों नंबर्स का फैक्टर है, नेक्स्ट टू भी तीनों नंबर्स का फैक्टर है। अब यहाँ पे देखें टू एटी का फैक्टर तो है, टू फोर्टी का फैक्टर तो है, लेकिन सिक्सटी का फैक्टर नहीं है, ये हमारा पेयर नहीं बनेगा। ज़ाहिर है ये अगर टू नहीं बन रहा तो ये तो टू बनेगा ही नहीं। थ्री है यहाँ पे सिक्सटी, सिक्सटी के फैक्टर में, लेकिन फोर्टी और एटी के फैक्टर में थ्री नहीं है, ये भी एक हमारा पेयर नहीं निकलेगा, ये हमारा पेयर निकलेगा। अब HCF के लिए क्या करेंगे, HCF ये बराबर हो गया टू मल्टीप्लाई जो कॉमन फैक्टर्स हैं फाइव, टू, टू फोर ज़ा ट्वेंटी, टू टू ज़ा फोर, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। तो HCF क्या बन गया ट्वेंटी। ट्वेंटी का मतलब यह है कि ट्वेंटी एक ऐसा नंबर है जो इन तीनों नंबर्स को डिवाइड कर रहा है। ट्वेंटी एक ऐसा नंबर है जो इन तीनों नंबर्स को डिवाइड कर रहा है। तो ये हो गया आपका क्या, HCF by factor method. अब देखते हैं लॉन्ग डिवीजन मेथड के तहत। बिल्कुल आसान है। क्या करेंगे, 80 को 40 के साथ डिवाइड करेंगे, 40 का टेबल 80 पे टू टाइम, ये हो गया ज़ीरो। फिर क्या करेंगे, 40 के ही साथ 60 को डिवाइड करेंगे, क्यों, क्योंकि जो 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 HCF होगा वहाँ उस HCF में रिमाइंडर जो बनेगा, ये जो यहाँ पे ये इसको बोलते हैं हम रिमाइंडर, रिमाइंडर जो बनेगा वो ज़ीरो आएगा। 40 का टेबल 60 पे वन टाइम, 40, ये बच गया 20। अब 20 को यहाँ पे ही रखेंगे और अब लाएंगे 40, 40, 20 का टेबल 40 पे टू टाइम, 40 माइनस ये ज़ीरो ज़ीरो, तो ये इस पे इस 20 पे 40 भी हमारा ज़ीरो ज़ीरो आ गया। तो ये जो ये लास्ट में जो ये डिवाइज़र है ये हमारा है HCF। ये हमारी है लॉन्ग डिवीजन मेथड और ये हमारा था फैक्टर मेथड। फैक्टर मेथड के साथ भी हम निकालते हैं HCF और फैक्टर मेथड के ही साथ हम निकालते हैं लॉन्ग डिवीजन। इंशाल्लाह LCM हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।